हैं डिफरेंशियल इक्वेशंस के क्वेश्चंस करा रहे थे HOMOGENOUS Differential इक्वेशंस के होमोजीनियस के क्वेश्चंस में आगे कड़ी में क्वेश्चंस बहुत अच्छा है, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आप कोई भी बुक देख लीजिएगा, कौन कौन सी बुक देखना चाहेंगे आप, ट्वेल्थ क्लास की देख लीजिएगा, NCERT उसमें मिलेगा, आर डी शर्मा देख लीजिएगा उसमें मिलेगा, आप इधर आर डी शर्मा देख लीजिएगा, बीएससी की उसमें भी है, सी एस जे देख लीजिएगा उसमें, विनोद कुमार देख लीजिएगा उसमें, किसी भी बुक्स में आप क्वेश्चंस देख रहे हैं, ये डिफरेंशियल इक्वेशंस की बात की जा रही है, तो ये questions very most important differential equations में मिलेगा। आपको ये क्वेश्चन को सॉल्व करना है, कैसे सॉल्व करना है, जब तक इस क्वेश्चन का प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक क्वेश्चन नहीं सॉल्व होगा। इसलिए हम बता रहे हैं आराम से कंसेप्ट देखिएगा, देखिए समझिएगा, फिर सॉल्व करिएगा, पहले समझिए फिर सॉल्व करिए। सबसे पहले हम क्या करते हैं, देखिए हमने कहा आपको सबसे पहले समझना है, तो सबसे पहले हमारे पास डी बाई डी एक्स ऊपर होना चाहिए, एक्स नीचे होना चाहिए, ये एक बात। तो सबसे पहले हमने क्या किया, इस नंबर को इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ से देखिए एक्स स्क्वायर, ये एक्स स्क्वायर, ये एक्स, ये एक्स, एक्स स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने लिखा x square cos y upon x, ठीक है, डी एक्स नहीं लिख रहा हूँ, ब्रैकेट में लगा दिया, डी एक्स नहीं लिख रहा हूँ, डी एक्स अभी लिखेंगे इसको कॉमन लेके। फिर यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमारे पास ये है, इसके साथ इसकी मल्टीप्लाई होगी तो ये इधर आ जाएगा, ये पोर्शन इधर आ रहा है तो माइनस का इसके साथ इसकी, तो एक्स वाई यहाँ पे sine y upon x bracket closed, तो यहाँ पे आ गया डी वाई। I hope समझ में आया होगा कि हमने क्या किया। हमने क्या किया, यहाँ पे डी वाई को कॉमन ले लिया। ये तो इतना समझ में आ रहा होगा, आसान है क्वेश्चंस, बिल्कुल प्रैक्टिस पे आप कंसेप्ट क्लियर करिए। फिर फिर क्या करेंगे, इक्वल। अब देखिए यहाँ भी माइनस है, इधर से ये आएगा, ये भी माइनस हो जाएगा, ये वाला, इस वाले को इधर लेके जाएंगे तो भी माइनस होगा, तो मैंने माइनस कॉमन ले लिया। माइनस कॉमन लेते ही, ठीक, माइनस कॉमन लेंगे रे भाई, इधर से ये नंबर जा रहा है, एक्स के साथ ही मल्टीप्लाई होगा, इस नंबर को इसके साथ इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखिए इस नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे हो जा रहा है, देखिए एक्स वाई हुआ, यहाँ पे ये कॉस वाई अपॉन एक्स, समझ में आ रहा होगा क्या कर रहे हैं। फिर यहाँ पे ये माइनस तो ऑलरेडी है, तो यहाँ पे जब कॉमन लेंगे तो माइनस साइन चेंज हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा। अब इसके साथ यहाँ पे x है, x वाले के साथ मल्टीप्लाई करना, y वाले के साथ, तो y वाले के साथ नहीं, x वाले के साथ करना, तो यहाँ पे y square हो जाएगा, प्लस का y square sine y upon x bracket closed. ठीक, I hope समझ में आया होगा क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है।
और यहाँ पे इधर डी एक्स लिखें, डी एक्स। तो ये हमारे पास क्या हुआ, क्वेश्चंस तैयार हुआ थोड़ा सा। अभी अभी हमारे पास होमोजीनियस के फॉर्म में तैयार नहीं है। होमोजीनियस की फॉर्म में कब तैयार होगा, जब हमारे पास d x d y separate हो जाएगा, उधर उसको फेंक देंगे, ठीक। तो अब क्या करते हैं, इस नंबर को अगले स्टेप में आपको क्या करना है, अगले ये स्टेप लिखने के बाद अगले स्टेप में इस वाले को इधर भेजना है, इस वाले को उधर भेज देना है। I hope समझ में आया होगा। मैं लिख के बताता हूँ क्या लिखना है यहाँ पे। इधर आ जाइए, हम लिखते हैं यहाँ पे, देखिए इस नंबर को इसे d y upon d x equal to, ठीक है। अब यहाँ पे ये माइनस है, इस माइनस को हम क्या करें, माइनस से मल्टीप्लाई ऊपर नीचे कर दे रहे हैं, तो ये साइन चेंज हो जाएंगे। इसको ऐसे अच्छा लो ऐसे लिख देते हैं, माइनस इंटीग्रेशन, इसमें y कॉमन ले लेते हैं, ठीक, इस वाले में y कॉमन भी ले लेते हैं। y कॉमन लिया तो हमारे पास क्या बचा, x cos y upon x plus y sine y upon x bracket closed, ठीक। I hope समझ में आया होगा। अपॉन में, अपॉन में ये पूरा नंबर उधर जाएगा, तो यहाँ पे x है, यहाँ पे x है, तो x स्क्वायर x कॉमन ले लेते हैं। x स्क्वायर में से x कॉमन लिया तो यहाँ पे x कॉमन लेते ही हमारे पास बचेगा x cos y upon x, फिर यहाँ पे माइनस है, माइनस यहाँ पे x निकल गया y, y यहाँ पे sine y upon x bracket closed. I hope समझ में आया होगा। अब हम क्या करते हैं, ऊपर नीचे माइनस से मल्टीप्लाई कर देते हैं। ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे माइनस से तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, हो जाएगा ना। इस वाले में इसका साइन चेंज हो जाएगा, ये माइनस का हो जाएगा प्लस का हो जाएगा। तो अगले में स्टेप में मैं लिख देता हूँ, यहाँ पे देखिए d y upon d x equal to y upon x, I hope समझ में आया होगा, वाई अपॉन एक्स, लो लाइन खींच दिया। ऊपर हमारे पास बच रहा है क्या, x cos y upon x plus y sine y upon x bracket close, ठीक। आई होप समझ में आ रहा होगा। अब हम क्या करेंगे, इस वाले को अल्टरनेट चेंज कर देते तो यहाँ पे आ जाता है हमारे पास y sine y upon x minus x cos y upon x, ये लाइन यहाँ से, ठीक। आई होप समझ में आया होगा। यहाँ तक क्वेश्चंस करने के बाद, ये क्वेश्चंस आराम से करिए, क्वेश्चंस करने के बाद यहाँ तक, उसके बाद होमोजीनियस इक्वेशन तैयार हो जाती है। होमोजीनियस इक्वेशन जैसे तैयार होगी हम वहाँ पे लेट ले लेते हैं। लेट लेने के बाद लेट पुट करने के अकॉर्डिंग क्वेश्चंस हमारे पास सॉल्व होता है। ले लेते हैं टेकिंग, यहाँ पे लिखें let y equal to x v and और लिख दें या और लिखें या इसके बराबर v equal to y upon x, ये भी हो सकता है, इसको लें या इसको लें की बात है, ठीक है। तो इसका हम डिफरेंशियल कर लेते हैं, डिफरेंशियल करते ही हमारे पास हो जाएगा d y upon d x v plus x d v upon d x. I hope समझ में आया होगा क्वेश्चंस क्या कहना चाह रहा है, क्वेश्चंस कहना चाह रहा है। हमने क्या किया, इसमें वैल्यू पुट कर दिया, ठीक। वैल्यू पुट करते ही ये क्वेश्चंस इसमें कन्वर्ट करेंगे, इधर लाइन खींच के कन्वर्ट कर रहा हूँ, देखिए क्या हो जाएगा हमारे पास, ये आ जाएगा यहाँ पे v plus x d v upon d x, दिख रहा होगा आप लोगों को स्पष्ट, इक्वल टू, अब यहाँ पे देखिए यहाँ पे हमारे पास ये x अपॉन we ऊपर जाएगा, ऊपर, तो यहाँ पे v हमारे पास ऊपर हो गया अपॉन, यहाँ पे x, x तो यहाँ पे भी आएगा, x x cancel हो जाएगा, x की अपने लिखेंगे यहाँ पे हो जाएगा ये cos v plus v sin v bracket closed upon, नीचे बन रहा है v sin v minus cos v bracket closed, ठीक। I hope समझ में आया होगा। हमने इसको क्या किया है, कन्वर्ट कर दिया, यहाँ पे v कर दिया, इसमें v हो जाएगा, x common ले लेंगे यहाँ से x, x cancel out हो जाएगा। एक स्टेप उड़ाया है, ध्यान रखिएगा, विशेष तौर से स्टेप समझिएगा, क्वेश्चंस तभी लगेगा। अब क्या किया देखिए, हमने क्वेश्चंस किया, इसकी वैल्यू पुट करेंगे यहाँ पे, पुट पुट करते ही हमारे पास x cancel out हो जाएगा। x cancel out होने पर डायरेक्ट हम क्वेश्चन लिख सकते हैं यहाँ पे। जैसे क्वेश्चन डायरेक्ट लिखेंगे, अब हमारे पास क्या हो जाएगा, इस v को उधर भेज देते हैं तो हमारे पास आ जा रहा है x d v upon d x equal to v को अंदर भेज देते हैं, v cos v plus v square sine v. I hope समझ में आएगा। अब यहाँ पे क्या करेंगे, जैसे v आएगा इधर माइनस का होगा, v minus का होते ही इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे। एक स्टेप उड़ा रहा हूँ, ध्यान रखिएगा, स्टेप लिखना जरूरी नहीं है, लो लिख दिया, चिल्लाने लगते हो आप लोग। Sine v minus cos v minus v, LCM ले लेते हैं, x d v upon d x equal to v cos v plus v square sine v minus v square, इसके साथ v square sine v minus minus plus ये हो जाएगा v cos v cos v लिखा है यहाँ पे, स्पष्ट दिख रहा होगा आप लोगों को। अपॉन अपॉन हमारे पास v sine v minus cos v. अब ये स्क्वायर से स्क्वायर कैंसिल, ये दोनों प्लस हो जाएंगे तो हमारे पास आया है x d v upon d x equal to two v cos v upon v sine v minus cos v. I hope समझ में आया होगा। आगे चलते हैं, इधर रफ करके इस साइड में आ जाते हैं। ये कितना समझ में आया, आप इसको वीडियो पॉज करके, वीडियो रोक के इतना उतार लीजिएगा, फिर इसके आगे यहाँ पे लिखते हैं, देखिएगा क्वेश्चन सॉल्व कर। होप आप लोगों ने इसको उतार लिया होगा। अब इसको यहाँ पे लिखते हैं, हम क्या करेंगे, इसको देखिए इस वाले को इधर भेजते हैं तो हमारे पास क्या हो जाएगा, इधर देखिए यहाँ पे हमारे पास हो जा रहा है, लिखें, हम लिख रहे हैं x d v upon d x equal to two v cos v upon v sine v minus cos v. अब इसको पूरे को इधर भेज देते हैं तो हो जाएगा v sine v minus cos v upon two v cos v d v एक ब्रैकेट में equal to d x upon x. अब इसको क्या करेंगे, अलग अलग सेपरेट कर दीजिएगा, इसको अलग अलग कर दीजिएगा तो हमारे पास हो जाता है देखिए v sine v upon two v cos v minus cos v upon two v cos v bracket closed d v equal to d x upon x. ठीक है, यहाँ से कैंसिल आउट हो रहा है, वी से we cancel out हो रहा है, यहाँ पे कॉस से कॉस कैंसिल आउट हुआ है, यहाँ बचा टेन, टेन अपॉन टू, तो यहाँ बचेगा ten v upon two minus यहाँ पे one upon two v bracket closed d v equal to d x upon x. Both side integrating, both side integrating करेंगे तो आगे कर रहे हैं इधर, देखिए उसको रफ कर दे रहे हैं इधर से, हम इधर से इधर कर रहे हैं। अब यहाँ पे लाइन ड्रॉ करने के बाद क्वेश्चन लिख रहा हूँ, हमारे पास आ गया ten v upon two minus one upon two v bracket closed d v equal to d x upon x. Both side integrating कर देंगे, इंटीग्रेटिंग का साइन बना देना है तो इंटीग्रेटिंग करेंगे, इंटीग्रेटिंग ये वन बाई टू बाहर आ गया, टेन टेन we यहाँ पे tan v d v minus one by two integrating one upon v d v equal to integrating d x upon x. Integrating करते हैं, इंटीग्रेटिंग करने से पहले वन बाई टू बाहर ले लेते हैं। जैसे वन बाई टू बाहर लेंगे, टू को उधर भेज देते हैं, यहाँ पे टू को इधर भेज देते हैं तो ये हो गया हमारे पास, देखिए लॉग मॉड में सेक वी मॉड बंद minus log one upon v, one upon v log v होता है v mine equal to two log x plus log c. तो इसको अपॉन में कर देते हैं log mod sec v upon v equal to log x square into c. Common ले लिया, एक्स लॉग से लॉग कैंसिल, अब वैल्यू पुट कर देंगे लॉग मतलब sec, sec y upon x upon, यहाँ पे एक्स आएगा, एक्स नीचे एक्स, यहाँ पे y equal to x square c, x x cancel out, तो यहाँ पे हो जाएगा क्या, इसको उधर भेज देते हैं तो हमारे पास हो जाएगा देखिए sec y upon x, y upon x equal to इधर जाएगा ये एक्स, ये कैंसिल, तो यहाँ पे एक्स वाई सी। अब यहाँ पे जो इधर भेजना है इस वाले को दोनों को भेज दीजिएगा तो प्रॉपर आंसर हमारे पास हो जाता है y equal to sec y x upon x c. I hope समझ में आया होगा। ये क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है, कई बार पूछा गया। आप लोग वीडियो को रोक रोक के देखिएगा, लगाइएगा, नहीं समझिएगा कमेंट करिएगा। इसके आगे करा रहा हूँ linear differential equations. Linear differential equation में वेरी मोस्ट क्वेश्चन है, बहुत अच्छे क्वेश्चन है, देखते रहिए हमारी वीडियो। धन्यवाद।